मित्रों, आज आपको मैं तुलसीदास जी रचित बालकांड में श्री राम जन्म के संबंधित कुछ दोहे सुनाता हूँ। वशिष्ठ जी ने श्रृंगी ऋषि को बुलवाया और उनसे शुभ पुत्रकामेष्टि यज्ञ कराया। मुनि के भक्ति सहित आहुतियाँ देने पर अग्निदेव हाथ में चरु हविष्यान्न खीर लिए प्रकट हुए। तुलसीदास जी बोलते हैं, जो वशिष्ठ कछु हृदय विचारा, सकल काज वा सिद्ध तुम्हारा। यह बाटी देहु नृप जाई, जदा जोग जे बाग बनाई। और दशरथ से बोले, वशिष्ठ ने हृदय में जो कुछ विचारा था, तुम्हारा वह सब काम सिद्ध हो गया। हे राजन, अब तुम जाकर इस हविष्यान्न पायस को जिसको जैसा उचित हो वैसा बाग बनाकर बांट दो। दोहा। तब अदृश्य भय पावक, सकल सबहि समुझाई। परमानंद मगन नृप हरस न हृदय समाई। तदनंतर अग्निदेव सारी सभा को समझाकर अंतर्धान हो गए। राजा परमानंद में मग्न हो गए। उनके हृदय में हर्ष समाता न था। तब ही राय प्रिय नारी बुलाई, कौशल्यादि ता चली आई। अर्ध भाग कौशल्य दीना, उभय भाग आधे कर कीना। उसी समय राजा ने अपनी प्यारी पत्नियों को बुलाया। कौशल्या आदि सब रानियाँ वहाँ चली आईं। राजा ने पायस का आधा भाग कौशल्या को दिया और शेष आधे के दो भाग किए। कह कई कह नृप सोदयऊ, रयु सो वह बाग पुनि भयऊ। कौशल्या कै कई हाथ धारी, दीन सुमित्र मन प्रसन्न करी। वह उनमें से एक भाग राजा ने कैकई को दिया, शेष जो बच रहा उसके फिर दो भाग हुए और राजा ने उनको कौशल्या और कैकई के हाथ पर रखकर, अर्थात उनकी अनुमति लेकर और इस प्रकार उनका मन प्रसन्न करके सुमित्रा को दिया। ए विधि गर्भ सहित सब नारी, भई हर्षित सुख भारी। जा दिन ते हरि गर्भ ही आए, सकल लोक सुख संपत्ति छाए। इस प्रकार सब स्त्रियाँ गर्भवती हुई, वे हृदय में बहुत हर्षित हुई, उन्हें बड़ा सुख मिला। जिस दिन से हरि लीला से ही गर्भ में आए, सब लोगों लोकों में सुख और संपत्ति छा गई। मंदिर मह सब राज ही रानी, शोभाशील तेज की खानी। सुख जुत कछुक काल चल गयऊ, जय प्रभु प्रगट सो अवसर भयऊ। शोभाशील और तेज की खान बनी हुई सब रानियाँ महल में सुशोभित हुई। इस प्रकार कुछ समय सुखपूर्वक बीता और वह अवसर आ गया जिसमें प्रभु को प्रकट होना चाहिए था। जोग लगन ग्रह बार तिथि, सकल भय अनुकूल। चर अरु अचर हर्ष जुत राम राम जन्म सुख मूल। योग लग्न ग्रह वार और तिथि सभी अनुकूल हो गए। जड़ और चेतन सब हर्ष से भर गए, क्योंकि राम का जन्म सुख का मूल है। नवमी तिथि मधुमास पुनाता, शुक्ल पक्ष अभिजीत हरिप्रीता। मध्य दिवस अति शीत न घामा, पावन काल लोक विश्रामा। पवित्र चैत का महीना था, नवमी तिथि थी, शुक्ल पक्ष और भगवान का प्रिय अभिजीत मुहूर्त था। दोपहर का समय था, न बहुत सर्दी थी, न धूप गर्मी थी, वह पवित्र समय सब लोगों को शांति देने वाला था। शीतल मंद सर्व भई बह बाहु, हर्षित सुर संतन मन चाऊ। बन कुसुमित गिरि घन मनियारा, स्रवहि सकल सरितामृत धारा। शीतल मंद और सुगंधित पवन बह रहा था। देवता हर्षित थे और संतों के मन में बड़ा चाव था। वन फूले हुए थे, पर्वतों के समूह मणियों से जगमगा रहे थे और सारी नदियाँ अमृत की धारा बहा रही थी। सो अवसर बिरंचि जब जाना, चले सकल सुर साजी विमाना। गगन विमल संकुल सुर जूता, गावही गुण गंधर्व बरूथा। जब ब्रह्मा जी ने वह भगवान के प्रकट होने का अवसर जाना, तब उनके समेत सारे देवता विमान सजा सजा कर चले। निर्मल आकाश देवताओं के समूहों से भर गया, गंधर्वों के दल गुणों का गान करने लगे। बरसई सुमन सुमंजलि साजी, गही गगन।